आज हम बनाएँगे बहुत ही ज़बरदस्त बनने वाला palak paneer. राम राम दोस्तों, स्वागत है आपका cook with Meena Rajput blog में। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एकदम बेहतरीन बनने वाली palak paneer की रेसिपी। तो इसकी रेसिपी को पूरा देखने के लिए वीडियो को पूरा देखें और वीडियो के बीच में स्किप ना करें। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो पर लाइक शेयर कमेंट करें। चैनल पर नया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। तो ये सब्ज़ी बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाएगी। तो चलो फिर बनाना स्टार्ट करते हैं। palak paneer बनाने के लिए सबसे पहले हम पालक को बॉईल करेंगे। तो हमने हांडी में एक से डेढ़ गिलास के करीब पानी ले लिया है। अब हमने पालक को साफ़ कर लिया था। पालक को साफ़ करके वॉश करके हम हांडी में डाल देंगे। तो पालक की क्वांटिटी मैंने 500 से 700 ग्राम के करीब लिया है। तो पालक की क्वांटिटी आप अपने अकॉर्डिंग ले लें। तो पालक को बॉईल करते समय ही इसमें हम आठ से दस किलो लहसुन के डाल देंगे, चार से पाँच हरी मिर्ची डाल देंगे, एक मैंने टमाटर कट कर लिया था वो डाल देंगे। इसको भी हम पालक के साथ ही बॉईल कर लेंगे। एक चुटकी के करीब इसमें हम डाल देंगे Sugar यानी कि चीनी। तो बिल्कुल ज़रा सी डालेंगे, पालक को हम बॉईल होने के लिए छोड़ देंगे। तो ये आठ से दस मिनट में हमारा पालक है वो बॉईल होकर तैयार हो जाएगा। चीनी हम इसमें इसलिए डालेंगे ताकि चीनी से जो पालक का कलर है वो सेम रहेगा, पालक का कलर चेंज नहीं होगा। पालक हमारा अच्छे से बॉईल होकर तैयार हो चुका है। अब इसे हम ठंडे पानी में डाल देंगे। आजकल ठंडियों का मौसम है तो इसमें हम आइस की ज़रूरत नहीं है। हम इसे जो नॉर्मल हमारा ठंडा पानी आजकल वैसे जो टेम्परेचर बहुत हाई है तो इसलिए हम पाल, पालक को ठंडे पानी में डाल देंगे। इसको हम ठंडे पानी में डालने के बाद इसे ठंडे करके अच्छे से निचोड़ लेंगे और जो इसके टमाटर है इसके हम छिक्कल उतार लेंगे। पालक को हमें ज़्यादा बॉईल नहीं करना, बस हल्का सा बॉईल करना था। तो जो इसके टमाटर के छिक्कल होंगे वो साइड कर लेंगे और पालक को निचोड़ के हम इसे मिक्सी ग्राइंडर में डाल के पीस लेंगे। अब इसको हम हाथ से निचोड़ लेंगे। ये पालक हमारा बॉईल होकर तैयार है। इसका कलर आप देख सकते हो तो सेम कलर है, इसका कलर फीका नहीं पड़ा है। अगर हम चीनी नहीं डालते तो इसका कलर जो है फीका पड़ जाता। अब हमने एक मिक्सी ग्राइंडर ले लिया, उसमें हम पालक को अच्छे से इसका पानी जो है वो निचोड़ के फिर हम इसे इसमें पीस लेंगे। तो अब इसको हम मिक्सी ग्राइंडर में चला लेंगे। तो पालक हमारा पिस कर तैयार है। अब हम इसकी ग्रेवी बनाना तैयार करते हैं। पालक की ग्रेवी बनाने के लिए सबसे पहले हम एक कढ़ाई में Oil डाल लेंगे। तो पालक की ग्रेवी जो होगी हम इसको सरसों के तेल में ही बनाएँगे। Oil हमारा अच्छे से गर्म हो जाएगा, फिर इसमें हम कुछ मसाले डालेंगे। Oil हमारा अच्छे से गर्म हो गया। अब इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच के करीब जीरा। साबुत मसाले में हमने ले लिया एक छोटी इलायची ले लिया, दो साबुत लाल मिर्ची ले लिया, तो हम ये डाल देंगे। बाकी और कोई मसाले हैं इसमें साबुत डालने की ज़रूरत नहीं है। अब आधा कप के करीब हमने ले लिया प्याज। प्याज को हमने हल्का मोटा कट कर लिया है। तो प्याज को हम हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे। इसको हम दो से तीन मिनट के लिए भून लेंगे। प्याज को भुनते भुनते दो से तीन मिनट के करीब हो गए। अब हम एक टमाटर लेंगे, इसको हम डाल देंगे। टमाटर को हम उल्टा करके डालेंगे ताकि जो टमाटर है वो अच्छे से पक जाए।
और एक टमाटर हमने स्टार्टिंग में डाल दिया था, एक हम डालेंगे तो टोटल हम इसमें दो टमाटर का यूज़ करेंगे। तो टमाटर है वो उसका छिक्कल है वो अलग हो गया तो अब हम इसका टमाटर का जो छिक्कल है वो इसका निकाल देंगे। सारे टमाटरों का छिक्कल निकाल देंगे। टमाटर के छिक्कल हमने अच्छे से उतार दिए थे। अब इसमें डालेंगे कुछ मसाले। एक से डेढ़ चम्मच के करीब इसमें डालेंगे हम लाल मिर्ची और आधा चम्मच से थोड़ी सी डालेंगे हम हल्दी पाउडर और एक से डेढ़ चम्मच के करीब डालेंगे धनिया पाउडर। नमक डालेंगे स्वाद अनुसार। तो गाइस मसाले आप जितने खाते हो उसके अकॉर्डिंग डालें। अब इसको हम अच्छे से पका लेंगे क्योंकि हमारी पालक की ग्रेवी जितनी अच्छी बनेगी, palak paneer हमारा उतना ही अच्छा बनकर तैयार होगा। तो एक चम्मच के करीब इसमें हम डालेंगे हरी मिर्च और धनिया की चटनी। या ये हमने पहले पीस कर रख ली थी। अगर आप ये डालना चाहते तो डाल सकते हैं, वरना ये बिल्कुल ऑप्शनल है। इसको डालने से जो हमारा पालक बनेगा वो बहुत ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होगा। तो अब इसकी ग्रेवी को हम अच्छे से पका लेंगे। पालक की ग्रेवी पकते पकते पाँच से दस मिनट के करीब हो गए। इसको हमने मीडियम फ्लेम पे पकाया था। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा पानी। जो मिक्सी ग्राइंडर में जो पालक बचा था उसको पानी डाल के थोड़ा सा हम इसमें डाल देंगे पानी, ताकि जो ग्रेवी वो अच्छे से पक जाए। अभी गैस फ्लेम को हमने एकदम तेज़ कर लिया है और वो ग्रेवी ने वो Oil सेपरेट करना स्टार्ट कर दिया तो हमारी ग्रेवी अच्छे से पकना स्टार्ट हो गई है। गैस फ्लेम को हमें इस इस स्टेज में बिल्कुल लो रखना है। गैस फ्लेम को बिल्कुल भी तेज़ नहीं करना हमें। ग्रेवी हमारी अच्छे से पककर तैयार हो गई है। अब हम इसमें डाल देंगे पिसा हुआ पालक, जो हमने पालक पीसा था। तो गाइस पालक का कलर आप देख सकते हो कितना टेम्पटिंग लग रहा है। अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे ग्रेवी में। पालक को हम अच्छे से ग्रेवी मिक्स कर लेंगे और गैस फ्लेम को अभी हमने मीडियम ही रखा है, तेज़ नहीं करा है। पालक को हम ग्रेवी में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और पानी हम इसमें अभी नहीं डालेंगे, पानी हम इसमें बाद में डालेंगे जब हम पनीर डालेंगे। तो अभी पालक को हम ऐसे ही पकाएँगे और पालक को पकने के लिए अभी हम ढक देंगे पाँच से छः मिनट के लिए। पालक को पकते पकते हो गया पाँच से सात मिनट के करीब। अब इसे हम चला लेंगे। गैस फ्लेम को हमने बीच में तेज़ कर दिया था, फिर गैस को लो कर देंगे। अभी हम पालक को दोबारा से ढक देंगे। अब पालक को पकते पकते 10 से बारह बारह मिनट के करीब हो गए। अभी हम इसे चेक कर लेंगे। तो पालक ने जो Oil है वो भी सेपरेट करना स्टार्ट कर दिया है। तो अब इसी स्टेज पे हम इसमें डाल देंगे पनीर। तो पनीर मैंने 200 से 250 ग्राम के करीब ले लिया था। आप पनीर की क्वांटिटी आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं, जितनी क्वांटिटी में आपको पनीर अच्छा लगता है। तो अब इसमें हम डाल देंगे पनीर और इसी के साथ इस पर हम डाल देंगे कसूरी मेथी, भुनी हुई कसूरी मेथी। तो थोड़े से हम इस पर डाल दें कसूरी मेथी। तो कहे फ्रेंड्स, कसूरी मेथी डालने से जो हमारा palak paneer होगा वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होगा। थोड़े से अब इसमें डाल देंगे कश्मीरी लाल मिर्ची। ये थोड़े सी डाली से हम दो तीन चुटकी के करीब, ज़्यादा मिर्ची डालने की ज़रूरत नहीं है वैसे, क्योंकि पालक की जो ग्रेवी है वो ऑलरेडी बहुत अच्छी लग रही है देखने में। तो अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। palak paneer को मिक्स करते ही इसमें हम डालेंगे एक से डेढ़ गिलास के करीब पानी, क्योंकि पालक है वो थोड़ा गाढ़ा हो गया था और इसको अभी पकने में टाइम लगता है, तो इसलिए हम इसमें डाल देंगे पानी। तो पालक की थिकनेस आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं, अगर आपको पतला रखना है तो आप पानी डालें, वरना आप इसे ऐसे ही बना दें। तो अभी इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा पनीर मैंने बचा लिया था, थोड़ा सा पनीर को हम चूरा करके ऊपर से डालेंगे।
तो थोड़ा सा पनीर, बिल्कुल थोड़ा सा बचाया था हमने, ज़्यादा नहीं। अब इसे हम पकने के लिए अच्छे से ढक देंगे। तो अभी palak paneer को पकने में अभी 10 से 15 मिनट और लगेंगे। अब हम palak paneer को चेक करेंगे। तो इसको पकते पकते आठ से नौ, आठ से नौ मिनट के करीब हो गया। अब इसे हम चेक करेंगे। तो गैस फ्लेम को हमने तेज़ कर दिया था एकदम। तो पालक की ग्रेवी वो अच्छे से पकना स्टार्ट हो गया, palak paneer हमारा अच्छे से पकना स्टार्ट हो गया। तो अभी इस स्टेज पे हमने गैस को कर दिया कम, बिल्कुल मीडियम कर दिया। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी क्रीम। ये हमने डाली थी फ्रेश दूध की मलाई ले ली थी, वो डाल दी है। तो अगर आपके पास कोई अमूल की क्रीम है तो आप वो भी डाल सकते हैं, आप वरना आप इसमें मक्खन भी डाल सकते हैं। तो अब इसको हम ढक देंगे थोड़ा सा और पकाने के लिए। Palak paneer हमारा एकदम बनकर तैयार है। तो गाइस देख सकते हैं palak paneer ने जो Oil है वो सेपरेट कर दिया एकदम। तो अब हमारा palak paneer एकदम बनकर तैयार है। तो गाइस आप देख सकते हैं इसमें बहुत ही अच्छा कलर आया है। अब इसकी हम कर लेंगे प्लेटिंग। Palak paneer को अब हम सर्व कर लेंगे, सर्विंग कढ़ाई में हम इसे सर्व कर लेंगे। तो गाइस इसे आप गरम गरम ही सर्व करें, आप इसे नान या फिर पराठे पूड़ी किसी के साथ भी खा सकते हैं। तो गाइस यकीन मानिए palak paneer बहुत ज़्यादा बन टेस्टी बनकर तैयार हुआ है। थोड़ा सा इस पर हमने डाला था देसी घी। देसी घी डालने से जो हमारा palak paneer है उसका स्वाद और ही डबल हो जाएगा। तो गाइस यकीन मानिए palak paneer बहुत ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार है। तो एक बार मेरी इस रेसिपी से ये palak paneer की रेसिपी घर पर ज़रूर बना कर देखें। तो गाइस वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो पर लाइक शेयर कमेंट करें और जो चैनल पर नए वो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे मेरी आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए। तो गाइस ऐसी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो आज मिलते हैं अब अगली वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तो आज के लिए बाय।